हेलो फ्रेंड्स, मैं Ankita Yadav आप सबका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हम Reasoning के कुछ प्रश्न हल करेंगे। जैसा कि स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा ये प्रश्न, ये दिशाओं पर आधारित प्रश्न है और ये Reasoning में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। ज़्यादातर बच्चे इस प्रश्न की साइज देखकर इसको सॉल्व नहीं करते, छोड़ देते हैं, जो कि ये बहुत ही आसान प्रश्न होता है। इसको सॉल्व करना बहुत इजी होता है। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम प्रश्न को सॉल्व करने से पहले चार दिशाओं का लाइन खींच लेंगे। ऐसे प्लस की तरह चारों दिशाओं के लिए लाइन खींचेंगे तो आपको दिख रहा होगा ये पूरब है, दाहिने हाथ की तरफ पूरब है और बाएं हाथ की तरफ पश्चिम दिशा है, ऊपर की तरफ उत्तर दिशा है और नीचे की तरफ दक्षिण दिशा है। इसी को आधार मान के हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए लिखा है उत्तर की ओर मुख करके रवि 30 मीटर चलता है। यहाँ मैंने 30 मीटर बनाया है। ये देखिए, हमेशा अगर किसी को प्रारंभ करना या स्टार्ट करना है तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे, हमेशा इसके मध्य बिंदु से, दिशाओं का जो मध्य बिंदु है वहीं से हम चलना स्टार्ट करते हैं। तो रवि किधर जा रहा है, उत्तर की ओर जा रहा है, मतलब उसका मुंह उत्तर की ओर है तो उत्तर की ओर जाएगा और कितना, 30 मीटर। तो यहाँ मैंने बना दिया इतनी डिस्टेंस की ऐसे ऐसे रवि गया, यहाँ तक पहुंचा और ये डिस्टेंस है कितनी, 30 मीटर। ठीक है, अब इसके बाद लिखा है कि इसके बाद वह बाईं ओर मुड़ जाता है। तो यहाँ हम देखेंगे कि रवि का दायां बायां किधर होगा। तो रवि का बायां इस साइड होगा, मतलब पश्चिम के साइड, और रवि का दायां पूरब के तरफ होगा। ठीक है, और वो मुड़ किधर रहा है, बाईं ओर मुड़ रहा है, तो हमें इधर मुड़ना है, मतलब पश्चिम की तरफ। रवि बाएं साइड मुड़ रहा है और कितने मीटर चल रहा है, 50 मीटर। तो हम इसी हिसाब से 50 मीटर अनुमान से उसको चलाएंगे, मतलब ये जो 30 मीटर इससे थोड़ा सा ज्यादा होगा 50 मीटर, तो यहां हम लिख देंगे 50 मीटर। ठीक है, अब रवि कितना 50 मीटर चल दिया। इसके बाद वह फिर बाईं ओर मुड़ा। अब रवि इधर जा रहा है तो रवि का दाहिना ऊपर होगा और बायां नीचे, और किस तरफ मुड़ रहा है, बाईं ओर मुड़ रहा है, तो वो मुड़ेगा नीचे की तरफ। और कितना चल रहा है, 30 मीटर। तो 30 मीटर चलाने के लिए हम इतनी डिस्टेंस करेंगे इसके बराबर, क्योंकि एक बार हम 30 मीटर चला दिए तो यहां से यहां तक गया 30 मीटर, तो यहां से यहां तक भी 30 मीटर ही होगा, क्योंकि ये लाइन और ये लाइन दोनों पैरेलल हैं एक दूसरे की। देखिए, ठीक है, तो ये 30 मीटर है तो ये भी 30 मीटर इतना ही होगा। अब रवि कहाँ पहुंचा, रवि यहां आ गया। इसके बाद क्वेश्चन में आगे है कि बताएं कि वह अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में और कितनी दूरी पर है। यहां दो क्वेश्चन है, दिशा भी पूछा है और दूरी भी पूछा है।
तो अब कहाँ पहुँचा? रवि यहाँ पहुँचा और चलना शुरू किया था इस पॉइंट से। तो यहाँ से यहाँ की जो दूरी है वो कितनी है? 50 मीटर है। ठीक है, कितनी दूरी है? क्योंकि ये यहाँ से यहाँ तक 50 है तो ये भी यहाँ से यहाँ तक 50 होगी। तो हम कह देंगे आंसर हमारा हो जाएगा कि 50 मीटर दूरी पर है। और किस दिशा में है? दिशा तो आप सबको दिखाई दे रहा होगा कि इधर पश्चिम दिशा है, मतलब दिशा वहीं से मानेंगे जहाँ से वो चलना स्टार्ट करेगा। तो ये यहाँ पे है, इसका मतलब पश्चिम दिशा में है। तो आंसर हो जाएगा पश्चिम दिशा और 50 मीटर की दूरी पर। ठीक है, एक बार फिर से बता देती हूं कि रवि यहाँ से चलना स्टार्ट किया, पहले वो 30 मीटर चला उत्तर की तरफ मुंह करके, फिर अपने बाएँ मुड़ता है तो बाएँ इस साइड मुड़ेगा, बाएँ मुड़कर 50 मीटर चलता है, फिर वो अपने बाएँ मुड़ता है तो फिर बाएँ नीचे के साइड मुड़ेगा और 30 मीटर आ जाएगा। अब पूछा है कि वो प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी, तो यहाँ से यहाँ तक अगर 50 मीटर है, ये भी 50 मीटर हो जाएगा, तो आंसर दूरी वाला हो जाएगा 50 मीटर। और किस दिशा में है, तो यहाँ से देखेंगे तो रवि यहाँ है, मतलब पश्चिम दिशा में हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। ठीक है, क्वेश्चन आप सबको दिख रहा होगा, नजर आ रहा होगा स्क्रीन पे। अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, देखिए इसमें सबसे पहले तो हम क्वेश्चन को पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सबसे पहले हम दिशा का लाइन बनाएँगे। ठीक है, दिशा की लाइन प्लस की तरह होगी, आप सबको दिख रहा होगा, ये प्लस की तरह दिशा की लाइन हो गई और ऊपर की तरफ उत्तर दिशा हो गया, <clears throat> दाहिने की तरफ पूरब दिशा और बाएँ हाथ की तरफ पश्चिम और सबसे नीचे साइड दक्षिण दिशा होती है। अब हम दिशा बना लिए तो अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करें, करेंगे। लिखा विकास पूरब की ओर चलना प्रारंभ करता है और 75 मीटर चलने के बाद, मतलब किधर वो चलना प्रारंभ कर रहा है? पूरब की ओर। पूरब दिशा हमारे दाहिने हाथ की तरफ, मतलब यहाँ से चलना प्रारंभ करता है पूरब की ओर, और कितना चलता है? 75 मीटर। तो यहाँ से हम इमेजिन कर लेंगे, मतलब मान लेंगे कि 75 मीटर हमारा यहाँ तक आ रहा है। ठीक है, यहाँ हम ले लिख देंगे 75 मीटर। उसके बाद है कि वह बाईं ओर मुड़ जाता है। अब यहाँ से इसका बायां ऊपर के तरफ होगा और दायां नीचे की तरफ, क्योंकि उसका मुंह पूरब की तरफ है। आप खुद इमेजिन कर लीजिए, आप अगर खुद को यहाँ रख के, जैसे मान लीजिए पेन को मैं यहाँ कर दी, यहाँ आप खड़े हो गए और इस साइड आप ऐसे चल रहे हो, तो आपका दाहिना नीचे की तरफ और बायां ऊपर की तरफ होगा। तो वैसे विकास का भी दाहिना नीचे की तरफ और बायां ऊपर की तरफ होगा, और वो मुड़ किधर रहा, बाईं ओर, तो ऊपर की तरफ वो मुड़ा, ठीक है। और गया कितना, 25 मीटर। तो 25 मीटर मान लेते हैं 75 इतना है तो 25 थोड़ा इससे कम ही होगा, तो यहाँ हम लिख देते हैं 25 मीटर। कितना चला, 25 मीटर। इसके बाद वह फिर बाईं ओर मुड़ता है, तो देखेंगे इसका दायां बायां किधर है विकास का, तो दाहिना इस तरफ है मतलब पूरब की तरफ है, और बायां पश्चिम के तरफ है, ठीक है। तो यहां से हम विकास को फिर बाएं तरफ मोड़ते हैं, क्योंकि इसमें लिखा है इसके बाद वह बाईं ओर मुड़ता है और 40 मीटर की दूरी तय करता है। तो यहां से हम बाईं ओर इसको चलाएंगे और कितनी डिस्टेंस है, 40 मीटर की। ये 40 मीटर वो डिस्टेंस तय किया। इसके बाद फिर वह बाईं ओर मुड़ जाता है, कितना, फिर वह बाईं ओर मुड़ जाता है और 25 मीटर। अब इसका बाएं, बायां जो होगा वो नीचे के तरफ होगा और दाहिना ऊपर की तरफ, और मुड़ना किधर है, बाएं साइड। तो फिर वह बाएं साइड मुड़कर कितना चल रहा है, 25, बाएं ओर मुड़कर चल रहा है 25 मीटर। तो ये डिस्टेंस 25 मीटर है, तो इतना वापस आने में भी इसको लगेगा 25 मीटर। अब विकास पहुंच गया इस पॉइंट पर। अब पूछा है 25 मीटर दूरी तय करता है, यहां तक हमने चला दिया। क्वेश्चन में अब बताइए कि वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। तो प्रारंभिक स्थान विकास का ये था और है यहां, तो हम देखेंगे टोटल डिस्टेंस यहां की यहां कितना है, 75, और यहां से वो कितना आया है, 40 मीटर वापस आया। तो अगर ये डिस्टेंस 40 है तो ये भी डिस्टेंस यहां की नीचे की यहां से यहां तक की कितनी होगी, 40 होगी। तो 75 में से हम 40 माइनस कर देंगे, जितना आएगा उतना यहाँ का डिस्टेंस होगा। तो हम कर देते हैं 75 माइनस 40, तो हमारा आ जाएगा 35। तो यहाँ की डिस्टेंस जो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हो जाएगी 35 मीटर की हो जाएगी। मतलब प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो 35 मीटर की। तो हमारा उत्तर हो जाएगा 35 मीटर दूरी पर है, ठीक है। तो I hope कि आप सबको अच्छे से समझ आ गया होगा। आज इतना ही रहने देते हैं। Thank.